Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope you are doing good. तो चलो आज मैं आपके साथ एक स्पेशल रेसिपी शेयर करती हूँ। तो गाइस आज हम बात करेंगे छाती में होने वाले बलगम, सर्दी, खांसी, जुकाम, बच्चों की सर्दी और गले के इन्फेक्शन के बारे में। तो चलो इसके लिए बनाते हैं काढ़ा। तो ये मैंने ले लिया तेज़ पत्ता, काली मिर्च, तीन छोटी इलायची और छः से सात लौंग ले लिए और ये ले लिया एक छोटा टुकड़ा अदरक का। तो जैसा कि आपको पता ही है तेज़ पत्ते के फ़ायदे, काली मिर्च, इलायची और लौंग के फ़ायदे। तेज़ पत्ता जैसे हम लोग सब्जियों में भी यूज़ करते हैं खड़ा मसाले के रूप में। तो चलो मैं बताती हूँ आपको ये बनाना कैसे। तो सबसे पहले हम काली मिर्च, लौंग और इलायची को कूट लेंगे और तेज़ पत्ते के छोटे छोटे पत्ते कर लेंगे और अदरक को घिस लेंगे। एक पतीले पे ले लेंगे पानी, पानी को बॉईल कर लेंगे। पानी को अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। तो ये देखिए पानी पानी बॉईल हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे अदरक। अदरक में जिंक, मैग्नीशियम, फास्फोरस और विटामिन सी होता है। तो अभी हम सारे मसाले भी इसी में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह उबलने देंगे। तो देखिए इसे हमें अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। ये रेसिपी बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इससे हमारे गले में बहुत ही आराम मिलता है और जो भी बलगम होगा वो सारा निकल जाता है। तो इसे हम लोगों ने अच्छी तरह से पका लेना है। तो इसे पीने से जो है वो सर्दी जुकाम में बहुत राहत मिलती है। तो ये हमारा काढ़ा अब आधा रह चुका है, देखिए। तो अब हम इसे गैस कर लेंगे बंद और इसे छान लेंगे। तो इसे हम एक कप में छान लेंगे। तो मैंने इसे छान लिया है। अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे, नॉर्मल टेम्परेचर पे आने देंगे। तो ये देखिए काढ़ा, हमारा काढ़ा बन के तैयार है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देते हैं। फिर हम इसमें एक चीज़ और मिलाएंगे ठंडा होने पे।
तो ये काढ़ा हमारा ऑलमोस्ट ठंडा हो चुका है, अब हम इसमें शहद मिला देंगे। और कोई डायबिटिक है वो तो बिना शहद के ही लेना। डायबिटीज़ वाले लोगों को शहद नहीं लेना चाहिए। तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और हम इसे गुनगुना ही पी लेंगे। बच्चों को आप इसमें दो चम्मच दे सकते हो। इसमें से दो चम्मच निकाल के आप गर्म पानी में मिला के बच्चों को दे सकते हो और बड़े ऐसे ही कंज्यूम कर सकते हैं। Thanks for watching. आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।